सब्सक्राइब कीजिए Saral Gharelu Nuskhe चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Saral Gharelu Nuskhe में। दोस्तों, आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग रात में सोते समय बिस्तर पर ही पेशाब कर देते हैं, ना चाहते हुए भी उनसे ऐसा हो जाता है। 4 से 5 साल तक के बच्चे अगर bistar par peshab करें तो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन अगर यही 10-12 साल के बच्चे या फिर ज़्यादा उम्र के लोग भी bistar par peshab कर देते हैं, यानी कि जो लोग एडल्ट हैं, यंग हैं, वे लोग भी bistar par peshab कर देते हैं सोते समय, तो ये एक बहुत ही शर्मनाक बात हो जाती है। हालांकि ये बीमारी कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन फिर भी इसका इलाज बेहद ज़रूरी है, क्योंकि कुछ बीमारी के चलते ऐसा होता है। जी नहीं, आप बिल्कुल भी मत घबराइए, क्योंकि ये बीमारी कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं होती है। बच्चों में अगर ये समस्या हो रही है तो हो सकता है कि उनका पेट अच्छे से साफ ना होता हो, या फिर अधिकतर बच्चों में ऐसा होता है कि वो अपने बाथरूम पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। अगर एडल्ट में, यानी कि बड़े बुजुर्गों में या फिर एडल्ट में ऐसा हो रहा है, यानी कि वे बिस्तर पर बार-बार पेशाब कर देते हैं, तो ये हो सकता है कि उनका पेट अच्छे से साफ नहीं होता है, या फिर वे गर्म चीज़ों का ज़्यादा प्रयोग करते हैं। जिन चीज़ों की तासीर बहुत गर्म होती है उन चीज़ों का अगर आप प्रयोग करते हैं तो भी आपको बिस्तर पर बार-बार पेशाब हो जाया करेगा। तो सबसे पहले आप इन बातों पर ध्यान दीजिए कि कहीं आप ज़्यादा गर्म चीज़ों का तो प्रयोग नहीं करते, या फिर आपको कब्ज की समस्या तो नहीं रहती है। इन बातों पर आप गौर ज़रूर कीजिएगा। फिलहाल चलिए मैं आपको आसान सा ये नुस्खा बता देता हूँ, जिसको आपको रोज़ाना रात को सोने से पहले करना होगा। तो दोस्तों, ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये है मुनक्का। जी हाँ दोस्तों, इस नुस्खे में आपको मुनक्के का प्रयोग करना है। बहुत ही सिंपल सा तरीका भी है, करना कैसे है ये जान लीजिए। रात में खाना खाने के बाद तुरंत आपको 5 मुनक्के खा लेने हैं। जी हाँ दोस्तों, गिन करके आपको 5 मुनक्के रोज़ाना रात को खाना खाने के बाद खाना है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि खाना खाने के बाद आप पानी मत पीजिएगा, तुरंत ही 5 मुनक्के खा लीजिएगा, उसके करीब 1 घंटे के बाद ही पानी पीजिएगा। ऐसा आपको रोज़ाना 5 से 6 दिनों तक करना है। एक ही रात के प्रयोग से आप देखेंगे कि रात में आपको पेशाब बिस्तर पर नहीं होगा। लेकिन अगर आपको पूरी तरीके से इस समस्या से छुटकारा पाना है तो कम से कम 1 से 2 सप्ताह तक लगातार इस नुस्खे का प्रयोग कीजिएगा। दोस्तों, नुस्खा कोई कठिन है नहीं, आप रोज़ाना ऐसा कर सकते हैं और मुनक्का बहुत ही सस्ता मिलता है मार्केट में। अंग्रेजी दवाइयों के चक्कर में मत पड़िए, इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए। bistar par peshab करने की समस्या से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पाइए। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको वीडियो के अंत में आज के टिप्स भी बता देता हूँ। टिप्स में मैं जो आपको नुस्खा बताऊंगा, आप अपनी सुविधा के अनुसार उस नुस्खे का भी प्रयोग ज़रूर कीजिएगा, बार-बार पेशाब जाने की समस्या से छुटकारा पाने के लिए।
रात का खाना खाने के एक घंटे बाद एक चम्मच शहद चाट लीजिए। ऊपर से दो तीन घुट गुनगुना पानी भी पी लीजिए। ऐसा दो से तीन दिन करने से बार-बार bistar par peshab होने की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। दोस्तों, आज ये वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ कल शाम आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।